क्या आपने कभी ऐसी बिल्डिंग्स को देखा है जिनका स्ट्रक्चर हमारी नॉर्मल बिल्डिंग्स से बिल्कुल ही अलग होता है मतलब कि जैसे हमारी बिल्डिंग्स होती है बिल्कुल सीधी ऐसी बिल्डिंग ना होकर उन बिल्डिंग्स का structure बिल्कुल ही अलग होता है तो गैज आज की बीडियो में आपके लिए उन top 10 buildings की list लेके आये हूँ जिन buildings को बिल्कुली अलग करीके से बनाय जाता है और मैं एक बात बिल्कुल confidence से कह सकता हूँ कि जिन buildings के आज की वीडियो में लिस्ट लेका है हूँ उन में से आपने किसी भी वीडियो को नहीं देखा होगा अगर आपने इस वीडियो की list में से किसी भी वीडियो को देखा हो या सुना हो इस घर को इसी तरह से design किया गया है कि इस घर की खिरकिया और दर्वाजा सारे ही चीजे टेडी नजर आती हैं ये घर एक shopping center का हिस्सा है जहाँ पर बहुत सारे लोग shopping करने आते हैं और इस घर में भी घूमने आते हैं इस house को महां के लोग crazy domain name से जानते हैं जिसे English में cropped house नाम से बुलाये जाता है इस house को आगे से देखने के बाद आप सभी को लख रहा होगा कि यह कोई छोटा मुटा house होगा लेकिन यह कोई छोटा मुटा house नहीं है यह पूरा house 4000 square meter में फैला हुआ है यहाँ पर इस घर को देखने हर साल बहुत सारे लोग आते है नमबर 9 पर है cube house यह house नीदरलेंड में है इन houses को कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि मानों नीचे की तरफ किसी खंबे को खड़ा कर दिया है और उसके उपर किसी cube box को रख दिया गया है नीदरलेंड में यह छोटे छोटे घर है जिन घरों में लोग रहते भी है यह houses कुछ इस तरीके से बने है कि यह 45 डिगरी तक जुके हुए रहते हैं इन cubes को देखने के बाद आपको लग रहा हुगा कि वही इस घर में कितने लोग रह सकते हैं जादा जादा एक लोग रह सकता है तो नहीं मेरा वाई इसमें 2-3 लोग रह सकते हैं नमबर एक पर है वास्केट विल्डिंग यह बिल्डिंग USA में है और जो इस बिल्डिंग का नाम है वास्केट विल्डिंग यह बिल्डिंग दिखती भी बैसी ही है मतलब कि इस बिल्डिंग को एक वास्केट की तरह ही बनाए गया है दे वास्केट विल्डिंग में टोटल 7 फ्लोर्स हैं और इस विल्डिंग को 1997 में बना के कंप्लीट कर दिया गया था बैसे गईज हर वास्केट का एक बजन होता है तो इस वास्केट का भी एक बजन है जो की है 150 टन ये पूरी बिल्डिंग 150 टन की है ये बिल्डिंग कोई होटल वगर नहीं है जहापर लोग खाना खाने आते हों इस गर में बहुत सारे लोगों की फैमिली एक साथ रहती है नमर 7 पर है स्टोन हाउस ये हाउस इस पुर्थगाल में होते हैं लोग इन घरों में रहने के लिए दूर दूर से आते हैं पुर्थगाल में ये घर ज़्यादा तर पहाड़ों पर ही होते हैं नमर 6 पर है Kansas City Library ये लाइबरेरी USA में है और इस लाइबरेरी की बिल्डिंग को कुछ इस तरीक से बनाये गया है जैसे बुक्स को एक साथ रख दिया हो और उसके अंदर किसी बिल्डिंग को बनाये गया है ये लाइबरेरी एक पब्लिक लाइबरेरी है जहापर दिन में बहुत सारे लोग पर दने आते हैं और इस लाइबरेरी को 1873 में बनाये गया था ये USA की सबसे ओल्ड और थर्ड सबसे बड़ी लाइबरेरी है इस लाइबरेरी में पुराने समय की बुक्स, मैप, पोस्ट कार्ड और बहुत साल पुरानी पिक्चर्स भी रख्यों ही है ये बिल्डिंग कनाडा में है इस पुरी बिल्डिंग को देखने के interns को आपको लग रहा हुआ कि बहुत छोटा करके बनाये गया है इस पुरी बिल्डिंग में टोटल 158 डूम्स हैं इस बिल्डिंग को पुरी साल में बहुत सारे लोग देखने आते हैं निम्र चार पर है यह building हमारे इंडिया में ही मुंबई में है इस building को एक अंडे की तरह design किया गया है जिसमें total 14 floors होंगे यह building पूरी glass से cover होगी यह building एक egg की तरह होने से normal building से काफी अलग है नमर 3 पर है Gordon gangster house यह house रसिया में है और इस house को पूरा लकडी से बनाये गया और यह amazing house जिसने बनाया उसे इस house को बनाने में 15 साल लगे और इस house को देखने के बाद आपको लग रहा होगा कि भाई ये 4-5 मंजिल का ही घर होगा लेकिन ये 4-5 मंजिल का घर नहीं है ये घर पूरा 13 मंजिल का है ये घर सर्दियों में पूरा बर्फ से ढख जाता है इस house को भी देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं ये house USA में है इस house को बिल्कुल ही उल्टा बनाये गया है और ऐसा नहीं है सिर्फ ये house ही उल्टाओ इस house के अंदर की भी सारी चीज़े उल्टी ही है इस house को USA में बहुत सारे लोग देखने जाते हैं क्योंकि ये house एक छोटा सा museum भी है इस building के अंदर जाता ही अच्छे हच्छों का दिमाग घूंजाता है क्योंकि इस घर में सारी ही चीज़े उल्टी है जब भई घर ही उल्टा है तो इसके अंदर की चीज़े भी उल्टी ही होनी चाहिए इस घर के अंदर जो museum है उस museum में आपको बहुत सारी चीज़े देखने को मिलेंगी इस घर में बहुत सारी 3D images को भी बनवाये गया है और घर के अंदर ही बहुत सारी चीज़ाई खेलने के लिए भी है तो गैज ये थी वो building जिनके बारे में अभी तक आपने नहीं सुना होगा और नहीं किसी वीडियो में आपने देखा होगा अगर आपने इन सभी building में से किसी भी एक building को कहीं पर भी देखा हो या कहीं पर भी सुनाओ तो भी मुझे नीचे comment करके बताओ कि वो कौन से building है जिसके बारे में आपने पहले से ही सुना हुआ है तो गैज आपको इन सभी top 10 building में से सबसे best building कौन से लगी मुझे नीचे comment करके जरूर बताना तो इस वीडियो चे लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, share कर लेना अपने friends और family के साथ जिसके उने भी inbuildings के बारे में पता जल सके तो मिलतें एक और नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए बाए